आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं कन्हैया लाल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल Vestige Talks में। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपको vestige agri product agri nanotech के बारे में बताने जा रहा हूं। Vestige अग्री nanotek को अति सूक्ष्म टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। नैनो का अर्थ है सूक्ष्म। Vestige अग्री nanotek सूक्ष्म टेक्नोलॉजी से तैयार किया गया उत्पाद है। Vestige अग्री nanotek को चिलेटेड फर्टिलाइजर भी कहा जाता है। चिलेटेड का अर्थ है चलायमान। यह उत्पाद अल्कलाइन भूमि में भी अपना कार्य करता है और एसिडिक भूमि में भी अपना कार्य करता है। Vestige अग्री nanotek दोनों प्रकार की भूमि में अच्छी फसल देकर पैदावार को बढ़ाता है। मानव शरीर को 45 विटामिनों की ज़रूरत होती है। मानव शरीर में यदि कोई एक विटामिन की भी कमी हो जाए तो शरीर कमज़ोर पड़ जाता है। यदि मानव शरीर में किसी विटामिन की मात्रा अधिक हो जाने पर मृत्यु हो जाती है, ठीक उसी प्रकार पौधों को भी जी, जीवन होता है। पौधों को 16 तत्वों की आवश्यकता होती है। इन 16 आवश्यक तत्वों में से कोई भी एक तत्व की मात्रा अधिक होने पर पौधे कमज़ोर पड़ते हैं। कोई भी एक तत्व की मात्रा कम होने पर भी पौधे कमज़ोर पड़ने लगते हैं। पौधे की अति आवश्यक 16 तत्वों के बारे में जानते हैं। कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये तीन तत्व पौधे के लिए अति आवश्यक हैं, जो हमें प्रकृति से वरदान में मिले हैं। बाकी बचे हुए तेरह तत्वों के बारे में जानते हैं। Nitrogen, phosphorus, potash, calcium, magnesium, sulphur, iron, zinc, boron, copper, manganese, molybdenum, chlorine, ये सभी पौधे के लिए अति आवश्यक तत्व हैं। ये सभी तेरह तत्व vestige agri product agri nanotech के उपयोग से हम पौधों को दे सकते हैं। अगर मानव शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम होने पर हड्डियों में कमजोरी आ जाती है, ठीक उसी तरह ज़मीन और पौधों को मिनरल्स, विटामिन्स, प्रोटीन्स की जितनी ज़रूरत है उतनी मात्रा में ही देना चाहिए। किसान भाई बाज़ार से लाया हुआ प्रोडक्ट उपयोग में लाते हैं। बाज़ार में तेरह तत्व वाला उत्पाद नहीं मिलता, कम से कम तीन तत्व वाला उत्पाद बाज़ार में मिलता है। यदि किसान भाई तेरह तत्व खरीदने जाएंगे तो तीन से चार प्रोडक्ट खरीदना पड़ेगा। इन चार प्रोडक्ट को खरीदने में किसान को अधिक खर्चा करना पड़ेगा। अगर बाज़ार से लाया हुआ उत्पादों का इस्तेमाल कर भी लिया जाए तो उसका सही रिजल्ट किसान को नहीं मिल पाता है, क्योंकि उनमें केमिकल की मात्रा अधिक होती है।
सभी किसानों को ध्यान में रखकर Vestige ने अग्री nanotek को बनाया है। यदि किसी व्यक्ति को बुखार आता है तो वो डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर उस व्यक्ति का चेकअप करने के बाद बुखार कम करने के लिए एंटीबायोटिक देता है। उस एंटीबायोटिक से व्यक्ति के शरीर में कमजोरी आ जाती है, इसीलिए डॉक्टर एक मल्टीविटामिन भी देता है ताकि हमारे शरीर में विटामिन की पूर्ति हो जाए और हमारा शरीर स्वस्थ रहे। ठीक उसी तरह Vestige agri nanotek पौधों को मल्टीविटामिन देता है। Vestige agri nanotek multi micro nutrition वाला उत्पाद है। Vestige agri nanotek के उपयोग से हम हमारी फसल को तेरह विटामिन एक साथ दे सकते हैं। nanotek के उपयोग से पौधे में पत्तों का आकार भी बड़ा आता है, पत्तों का विस्तार भी होता है, पौधा नेचुरल दिखाई देता है। Vestige agri nanotek के उपयोग से फल का कलर भी नेचुरल दिखाई देता है। पौधे के पत्तों का आकार बड़ा रहने पर प्रकाश संश्लेषण क्रिया भी ज़्यादा मात्रा में होती है। पत्ते सूर्य की किरणों द्वारा भोजन लेकर पौधे तक पहुंचाते हैं। इस क्रिया को प्रकाश संश्लेषण क्रिया और फोटोसिंथेसिस क्रिया भी कहते हैं। इस क्रिया द्वारा पौधे एकदम स्वस्थ रहते हैं। Vestige agri nanotek का उपयोग भूमि उपचार में Vestige agri nanotek का प्रयोग कर सकते हैं। एक क्विंटल गोबर खाद में 500 ग्राम nanotek मिलाकर ज़मीन में डालने से भूमि नेचुरल हो जाती है। इसके उपयोग से भूमि का इम्यूनिटी पावर भी बढ़ जाता है। nanotek का उपयोग फूल आने के पंद्रह दिन पहले और फूल आने के पंद्रह दिन बाद कर सकते हैं। पंद्रह लीटर पंप में 20 ग्राम Vestige agri nanotek, 10 M L agri 82 मिलाकर स्प्रे करें। 200 लीटर पानी में 500 ग्राम Vestige agri nanotek, 100 M L agri 82 मिलाकर स्प्रे करें। धान की खेती में फ्रूट में ज़मीन में अप्लाई कर सकते हैं। एक एकड़ में धान की खेती में यूरिया डीएपी के साथ 500 ग्राम nanotek मिलाकर ज़मीन में डाल सकते हैं। फल के पौधे में स्प्रे कर सकते हैं। 15 लीटर पंप में 30 ग्राम Vestige agri nanotek, 10 M L agri 82 मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।